हेलो फ्रेंड्स, मैं Jamal और android tutorial सीरीज़ में आज जो टॉपिक हम कवर करेंगे वो है हमें रिसाइकल व्यू को डिस्प्ले करना है इन अ फ्रैगमेंट्स। ठीक है, तो फ्रैगमेंट्स का आइडिया भी हमें पहले से है ही, काफ़ी वीडियो मैंने फ्रैगमेंट्स के ऊपर बनाया है। रिसाइकल व्यू में डेटा किस तरह डिस्प्ले करते हैं इसके ऊपर भी हमने काफ़ी वीडियोस अभी तक कवर किए हैं, बट फिर भी हम इस वीडियो में पूरी चीज़ों को कवर करेंगे वापस से। फ्रैगमेंट्स के बारे में भी जानेंगे अच्छे से और recyclerview के बारे में भी पूरी चीज़ों को अच्छे से जानेंगे, बिल्कुल शुरू से चीज़ों को जानेंगे। तो ये एक एप्लीकेशन प्रेजेंटेशन, एक डेमो ऐप है जहाँ पे देखिए ये जो एक रिसाइकल व्यू है वो कंटेंट डिस्प्ले हो रहा है और काफ़ी स्मूथ तरीके से डिस्प्ले हो रहा है, कोई भी लैगिंग नहीं है इसमें। और ये जो कंटेंट डिस्प्ले हो रहा है, ये जो recyclerview डिस्प्ले हो रहा है, ये एक fragment के अंदर डिस्प्ले हो रहा है और वो fragment हमने एक्टिविटी मेन के अंदर एक फ्रेम लेआउट के अंदर डिस्प्ले करवा रखा है। तो ये चीज़ कैसे काम कर रहा है इस चीज़ को अपने समझते हैं। ठीक है, तो पहले एक चीज़ इस पूरे एप्लीकेशन के जो फेज़ हैं उन्हें हम डायग्राम के थ्रू समझते हैं। उसके बाद फिर इस प्रोजेक्ट को हम पूरा का पूरा एकदम ब्लैंक इनिशियलाइज करके तब हम वापस से कोड करके आपको दिखाएंगे। देखिए बेसिकली fragment में होता क्या है, सपोज कर लेते हैं कि ये हमारा डिवाइस है। ठीक है, इस डिवाइस में सबसे पहले तो हमें fragment को पुट करना है। ये एक fragment है, ध्यान दीजिए, ये एक fragment है और यहाँ पे आपका क्या है, ये पहले से main_activity आपके ऑलरेडी आपने एक एक्टिविटी बना रखा है, ये main_activity आपके डिवाइस में डिस्प्ले हो रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस main_activity में सबसे पहला काम, इस main_activity में इस fragment को आपको क्या करना है, स्वैप करना है। ठीक है, इस main_activity से आपको इस fragment को क्या करना है, रिप्लेस कर देना है। मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे मेरा fragment चलाएगा। ठीक है, ये हो गया हमारा fragment, this is my fragment. ये fragment मेरा चलाएगा, इस main_activity को रिप्लेस कर देगा। नेक्स्ट हमारा काम क्या होगा, नेक्स्ट हमारा काम होगा इस fragment के अंदर अब रिसाइकल व्यू को डिस्प्ले करना। तो सिंपली बस हम इसके अंदर क्या करेंगे, रिसाइकल व्यू को डिज़ाइन करेंगे, क्रिएट करेंगे और उसके अंदर डेटा को फीड कर देंगे। तो अब जब अपने को इसके अंदर यहाँ पे फिर अपने को एक recyclerview लेना है। ठीक है, ये हो गया आपका recyclerview, recyclerview done, this by recyclerview. अब एक recyclerview को डिस्प्ले करने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए बेसिकली तौर पे। सबसे पहले तो आपको डेटा सोर्स चाहिए, ठीक है। अब डेटा सोर्स की जब मैं बात करूंगा तो सबसे पहले जो हमारा डेटा का फॉर्मेट होगा, जैसे डेटा के अंदर क्या क्या है, एक इमेज है, एक नेम है, एक हेडर है। जो हमारे केस में है वो हमारे केस में एक इमेज है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, हमारे केस में एक इमेज है, फिर एक हेडर है और एक DESC है। ये तीन चीज़ें हमारे केस में है। तो इन तीनों को स्टोर करने के लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा, तीन तीन वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे। तो सबसे बेटर ऑप्शन क्या है, इन तीनों को स्टोर करने के लिए हम एक क्लास बना लेते हैं, ठीक है। हम एक क्लास बना लेते हैं जिसे जनरल तौर पे स्टैंडर्ड तरीके से मॉडल क्लास कहते हैं। तो होगा क्या, क्यों बनाया भाई हमने इसे, तो कि जब आपने इसे एक मॉडल क्लास बना लिया तो होगा क्या कि जब आप इसका एक ऑब्जेक्ट बनाइएगा, इसका एक सिंगल ऑब्जेक्ट जब आप बनाइएगा, OB1 late कर लेते हैं OB1। तो अगर आपको java का क्लास ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से पता है तो I think मुझे आप नहीं बतानी पड़ेगी कि जैसे ही ऑब्जेक्ट हम बनाएंगे, इस ऑब्जेक्ट के पास ये तीनों फीचर स्टोर करने की कैपेसिटी होगी। मीन्स ये नेम इमेज स्टोर कर सकता है, ये हेडर स्टोर कर सकता है, उसके बाद ये DESC store कर सकता है। उसके बाद इस तरीके से हम चाहें कितने भी n number of objects बना ले, वो हर n number of objects ये सारे इंफॉर्मेशंस को स्टोर करेगा। मतलब हर ऑब्जेक्ट के पास name header DESC, name header DESC होगा। तो लेट कर लेते हैं कि हमारे पास चार ऑब्जेक्ट हैं। अब चार ऑब्जेक्ट को एक क्लास से दूसरे क्लास में भेजना काफ़ी मतलब क्रिटिकल टास्क है। तो क्या करना है भाई, तब हम एक और ऐसा ऑब्जेक्ट बनाएंगे जो इन चारों ऑब्जेक्ट को एक जगह स्टोर कर लेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है समझने वाली। तो उस देखिए तो हम क्या बनाएंगे, फिर हम एक लिस्ट टाइप बनाएंगे। देखिए अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक लिस्ट टाइप बनाते हैं। ये हो गई हमारी लिस्ट टाइप। तो हमने एक लिस्ट बना लिया, एक एरे लिस्ट बना लिया, और उसका टाइप क्या बना दिया, उसका टाइप बना दिया हमने मॉडल क्लास वाला। मॉडल क्लास मतलब क्या, ये एरे लिस्ट किसको स्टोर करेगा, ये एरे लिस्ट इस मॉडल क्लास के ऑब्जेक्ट को स्टोर करेगा, इसके सारे ऑब्जेक्ट्स को स्टोर कर लेगा। देखिए इस मॉडल क्लास के सारे ऑब्जेक्ट को ये स्टोर कर लेगा। अब क्या होगा भाई, तो अब हमें ना कहीं भी अगर ये इंफॉर्मेशंस भेजने हैं, ये सारे इंफॉर्मेशंस भेजने हैं, तो अपने को ये इतने चारों ऑब्जेक्ट्स भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अपने को ये सिंगल एरे लिस्ट की एक ऑब्जेक्ट अपने हम बनाएंगे, एरे लिस्ट का एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, सपोज डेटा होल्डर के नाम से, और उस डेटा होल्डर को हम भेज देंगे। कहाँ भेजेंगे वो अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। तो चलिए एरे लिस्ट बनाने के लिए जो रिसोर्स की ज़रूरत होगी, जो डेटा की ज़रूरत होगी, वो तो हमारा बन गया, वो मैंने आपको यहाँ बहुत अच्छे से समझा दिया। मेरे पास सबसे पहले क्लास होना चाहिए and the member of this class should be according to our information record कि हमें क्या क्या स्टोर करना है। बनाने के बाद हमने हर एक ऑब्जेक्ट बनाया, उस हर एक ऑब्जेक्ट के अंदर इंफॉर्मेशन को डाल दिया। अब उस सारे ऑब्जेक्ट्स को कहीं भेजना काफ़ी क्रिटिकल टास्क है, इसलिए मैंने एक एरे लिस्ट बनाया in the type of this model class, उसके सारे ऑब्जेक्ट्स को उसके अंदर स्टोर कर लिए। अब मेरे पास एक सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया, ये एक सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया जिसे हम कहीं भी भेज सकते हैं आराम से। अब ये सिंगल ऑब्जेक्ट के अंदर ये सारे ऑब्जेक्ट पड़े हुए हैं और उस ऑब्जेक्ट के अंदर ये सारे इंफॉर्मेशंस पड़े हुए हैं, ठीक है। तो recyclerview बनाने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए, सबसे पहले चीज़ें यही चाहिए थी आपके पास कि रिसोर्स होना चाहिए आपके पास। वो मेरा रिसोर्स रेडी हो गया, डेटा रेडी हो गया जिसे मुझे फीड करना होगा। अब दूसरी चीज़ चाहिए आपको कि एक रिकॉर्ड सिंपली जो डिस्प्ले होगा उसका स्टाइल क्या होगा, डिज़ाइन क्या होगा। मतलब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे इमेज डिस्प्ले हो, इसके अंदर इमेज डिस्प्ले हो, ओके, और फिर यहाँ पे हेडर डिस्प्ले हो, इस तरह से ये हेडर डिस्प्ले हो, और फिर इस तरह से एक डिज़ाइन, इसका एक डिस्क्रिप्शन डिस्प्ले, मतलब एक एक रिकॉर्ड को डिस्प्ले करने के लिए recyclerview में उसका डिज़ाइन क्या होगा, तो उसको मैं कुछ ऐसे बोल सकता हूँ, single row XML file. तो ये सिंगल रो डिसाइड करेगा कि आपका जो एक इंफॉर्मेशन है वो recyclerview में किस तरह से डिस्प्ले होगा। तो आपके पास दो चीज़ें तैयार हो गई, क्या क्या? पहला तो वो डेटा रिसोर्स जो मुझे recyclerview में पुटअप करना है, डिस्प्ले करना है, और दूसरा एक रो का डिज़ाइन, मतलब उस अगर एक रिकॉर्ड को डिस्प्ले करना है recyclerview में तो उसका डिज़ाइन कैसा होगा, वो एक XML file हो गया। ये दो चीज़ें तैयार हो गई। अब नेक्स्ट अपने को क्या करना है, अब वो एडाप्टर, मेन चीज़ एक एडाप्टर क्लास तैयार करना है। ये हो जाएगा आपका एडाप्टर क्लास, ओके, जिसको हम कस्टम एडाप्टर बोलते हैं। कस्टम एडाप्टर ये इम्प्लीमेंट करेगी, ये एक्सटेंड करेगा recyclerview adapter class को। ये मैं आपको कोडिंग करते समय डिटेल में दिखाऊंगा। अब ये बेसिकली एडाप्टर क्लास के अंदर एक स्पेशल टाइप का क्लास होगा। ये कस्टम एडाप्टर के अंदर एक स्पेशल टाइप का क्लास होगा जो आपकी इस XML का रेफरेंस अपने पास ले लेगा। मतलब ये जो XML है इसके अंदर जितने व्यूज़ हैं उन सारे का रेफरेंस अपने पास ले लिया। Then next काम क्या है, नेक्स्ट काम ये है कि इसी का, इस क्लास का ऑब्जेक्ट ही आपको इस फिर कस्टम एडाप्टर में पास करना होगा। ये जो क्लास हम बना रहे हैं इसको यहाँ ब्रैकेट में पास करना पड़ेगा। अब इस कस्टम एडाप्टर के अंदर बेसिकली तीन टाइप के मेथड्स होते हैं, 1, 2 और 3। क्या क्या करता है तीनों का काम क्या, सबसे पहले ऑन क्रिएट, फिर दूसरा है ऑन बाइंड, तीसरा है काउंट, रो काउंट साइज करेगा। ऑन क्रिएट का काम क्या है? ऑन क्रिएट का काम ये है कि भाई ये जो सिंगल रो है ये तो XML file है, तो अब ये क्या करेगा, इस XML को व्यू में कन्वर्ट करेगा, रन टाइम व्यू में कन्वर्ट करेगा। ध्यान दीजिएगा, इस XML को वो व्यू में कन्वर्ट किया, लेट कर लेते हैं। देखिए इस XML को लेके आया यहाँ, और यहाँ से मैं एक लाइन यहाँ दिखाता हूँ, ताकि क्या हो गया, व्यू में कन्वर्ट हो गया। सपोज एक व्यू, रन टाइम व्यू, जहाँ पे एक इमेज का बॉक्स हो गया, एक हेडर का बॉक्स हो गया और एक डिस्क्रिप्शन का बॉक्स हो गया। ये व्यू में मेरा कन्वर्ट हो गया, लेट कर लीजिए। ये ऑन क्रिएट का काम है। क्या करेगा, उस XML को खींचेगा और उसे रन टाइम व्यू में कन्वर्ट कर देगा। इतना ही काम है ऑन क्रिएट का। दूसरा काम ऑन बाइंड। ऑन बाइंड का काम क्या है भाई, इसका काम है ये जो डेटा होल्डर है यहाँ से डेटा लेके आएगा एक रिकॉर्ड, और उसमें से डेटा को यहाँ फीड कर देगा। ठीक है, डेटा होल्डर के पास से डेटा एक रिकॉर्ड उठाएगा और उसे लाके इसके अंदर फीड कर देगा। अब ये जो दो काम है, ऑन क्रिएट और ऑन बाइंड, ये कंटिन्यू रिपीट होगा। कंटिन्यू क्या होगा, एक डिज़ाइन रेडी किया जाएगा, रन टाइम व्यू बनाया जाएगा, ऑन बाइंड क्या करेगा, वहाँ से डेटा उठाएगा और रिकॉर्ड को इसके अंदर पंच कर देगा। फिर एक नया व्यू बनाया जाएगा उस XML से, डेटा होल्डर से डेटा उठाया जाएगा, उसके अंदर पंच कर देगा, और ये इटरेटिवली घूमता रहेगा जब तक आपके पास रिकॉर्ड हैं, जब तक आपके पास इस एरे लिस्ट में ऑब्जेक्ट हैं, उतने बार ये जो फंक्शन है रिपीट होगा, इटरेट होगा, और हर बार एक नया व्यू बनता चला जाएगा और उस एरे लिस्ट में से डेटा उठा के इसके अंदर डालता चला जाएगा। और ये चीज़ फिर लास्ट में आपका एडाप्टर जब रेडी हो जाएगा तब फाइनली आपको क्या करना होगा, इस एडाप्टर को सेट कर देना होगा इस recyclerview को। मतलब recyclerview को बता देंगे भाई कि आपका एडाप्टर क्लास कौन सा है, ये कस्टम एडाप्टर। ठीक है, तो ये था पूरा टास्क। अब इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए हम कोड की ओर चलते हैं, और हम कोड कर करके इसी पूरे फेज को मैं एक एक लाइन आपको कोड में समझाता चाहूँगा, तो होप एट the end ये पूरा चीज़ बिल्कुल पानी की तरह क्लियर हो जाएगा आपका। तो ये मैं आपको दिखाया जो चल रहा था प्रोजेक्ट। अभी मैं क्या करता हूँ ना, इसकी जो जो चीज़ें हैं सब सारे को मैं डिलीट कर देता हूँ और बिल्कुल शुरू से हम कोड करेंगे। चलिए, और ये हमारा, तो देखिए हमने क्या क्या डिलीट कर रहे हैं, डेटा fragment डिलीट कर रहे हैं, मॉडल डिलीट कर रहे हैं, माई एडाप्टर डिलीट कर रहे हैं, और यहाँ से fragment डिलीट कर रहे हैं, सिंगल रो डिजाइन। ये सारी चीज़ों को हमने क्या किया, यहाँ से जाते हैं भाई डिलीट कर देते हैं। ओके, Delete anyway, so everything is gone. तो शुरुआत सबसे पहले करते हैं भाई अपने ग्रेडल फाइल से। ये दो जो डिपेंडेंसी है ये आपको अपने ग्रेडल में रखनी ही होगी, ठीक है, recyclerview का, एक कार्ड व्यू का, ठीक है, डन। तो होप आपको ये यहाँ से ही मिल जाएगा, आप ये कोड वीडियो देख के आप और अपने कोड में लिख पाओगे। इसका काम ख़त्म, और कुछ नहीं करना। अब main_activity में आना। एक्टिविटी मेन में सबसे पहले जो आपका डिफ़ॉल्ट कॉन्स्ट्रेंट लेआउट दिया हुआ है उसे आप चेंज करके उसे कर दीजिए फ्रेम लेआउट, ठीक है, और उसकी एक आईडी दे दीजिए। Because अपने को करना क्या, देखिए मैं आपको पेंट में दिखाता चला जाऊंगा और काम मैंने क्या बोला कि इस फ्रेम जो आपका main_activity उसे हम रिप्लेस कर देंगे किससे, अपने fragment से। किससे रिप्लेस करेंगे, अपने fragment से। तो यहाँ देखिए, तो आपके पास तो आईडी होनी चाहिए ना उस एक्टिविटी के, जो भी लेआउट जो रिप्लेस होगा। तो हमने फ्रेम लेआउट लिया और उस आईडी दे दी यहाँ पे। अब हम इसे ही रिप्लेस कर देंगे किससे, fragment से। तो main_activity में आते हैं, ये लाइन हम क्या करते हैं, for the time being delete करते हैं, ठीक है। चलिए सेव करते हैं इसे। अब कुछ काम मैंने यहाँ पे पहले से कर रखा है, जैसे वैल्यूज़ में जाके आप style.xml में जाओगे और यहाँ नो एक्शन बार कर दोगे, और main_activity में get window set flag window manager layout params flag full screen, इसे यूज़ करो ताकि स्टेटस बार और एक्शन बार दोनों चले जाएं और आपका जो ऐप का लुक है वो बहुत अच्छा लगे देखने में। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना है, सबसे पहले तो एक fragment बना लेना है, एक ब्लैंक fragment बना लेना है। तो कहाँ ब्लैंक fragment, और देखिए मेरे पास ना ड्रॉएबल में पहले से ये इमेजेस पड़े हुए हैं, ओके। तो जब मैं ये Source code आपको जिप करके दूंगा तो you will get this entire images in with the application, so no need for the image, no worry for this images. So the first task, सबसे पहला टास्क ये है कि हमें तो ये fragment चाहिए। देखिए मैं बिल्कुल इस डायग्राम के रिस्पेक्टिवली काम करूँगा। सबसे पहले तो ये fragment चाहिए हमें, तो कहाँ चलते हैं, लेआउट में चलते हैं, न्यू पे चलते हैं और fragment में चलते हैं अपने, और यहाँ से हम एक ब्लैंक fragment ले लेते हैं। इसका नाम रख लेते हैं डेटा fragment, ठीक है, फिनिश। देखिए तो हमने फिनिश किया इसे डेटा fragment लेके, ये मेरा fragment तैयार हो गया, डन। तो अब main_activity में आते हैं। अब यहाँ पे अपना काम क्या है भाई, तो main_activity किस में आई है, देखिए ये जो मेन कंटेनर दिख रहा है इसे ही हमें रिप्लेस कर देना है अपने fragment वाले से। तो अब main_activity में आते हैं, यहाँ आते हैं। यहाँ आने के बाद सबसे पहले क्या करना है, लिखना अपने को गेट सपोर्ट fragment मैनेजर। यही सब कुछ करता है, fragment का जो भी काम करना है बेसिक तौर पे, फंडामेंटल तौर पे सारा काम ना यही करता है। डॉट, Begin transaction dot replace, किसको रिप्लेस करना है, r.id.main container को रिप्लेस करना है। किससे रिप्लेस करना है भाई, तो अपने को ऑब्जेक्ट चाहिए न्यू डेटा fragment का, तो हम यहीं पे ऑब्जेक्ट बना लेते हैं न्यू डेटा fragment. इसको रिप्लेस करना है और रिप्लेस करके फिर अपने को क्या करना है, कमिट कर देना है। That's it, बात हो गई, बात ख़त्म। यहाँ पे आपका main_activity का सारा काम ख़त्म हो जाता है और कोई लेना देना ही नहीं है। मतलब जैसे ही एप्लीकेशन लोड होगा, लोड होते ही क्या होगा, main_activity के अंदर मैंने ऑन क्रिएट के अंदर ये कोड कर रखा है, होते ही क्या होगा तो इसके अंदर ट्रांजेक्शन स्टार्ट होगा और ये जो मेन कंटेनर है वो रिप्लेस हो जाएगा किससे, fragment से। बस main_activity का आपका काम यहीं तक था और कुछ नहीं। अब जो काम करना है ना अपने को इन दोनों में करना है, fragment में और डेटा fragment के क्लास में, और कुछ भी नहीं। तो यहाँ ये जो टेक्स्ट व्यू है इसे हम हटा देते हैं, डिज़ाइन में आते हैं। देखिए हमारे पास recyclerview पड़ा हुआ है, इसे उठाते हैं और यहाँ रख देते हैं। चलिए recyclerview आ गया मेरे पास, कोड में आके देख लेते हैं। ठीक है, बस एक छोटी सी चीज़ आपको ऐड करनी है, वो है ID equal to reg view, या आप कोई भी नाम दे सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आपको रेग व्यू ही देना। मैंने आपका रेग व्यू दे दिया। अब डेटा fragment में आते हैं, सबसे ऊपर चले आते हैं और यहाँ पे जहाँ पे वेरिएबल्स ख़त्म हो जा रहे हैं, यहाँ पे हमने क्या किया, एक recyclerview का ऑब्जेक्ट बना लिया, recyclerview. ठीक है, अच्छा अब देखिए इसके ऑन क्रिएट में आना है आपको। ठीक है, ऑन क्रिएट में आके यहाँ पे ये जो रिटर्न कर रहा है ना, यहाँ पे आप क्या करो, एक व्यू बना लो भाई, view equal to inflater, ये जो इन्फ्लेटर यहाँ दिया है इन्फ्लेट, और ये क्या कर रहा है, उस fragment को पकड़ रहे हैं। और हमने जो recyclerview बनाया ना, उसकी टाइप कास्टिंग हम इसी व्यू से उसे फाइंड आउट कर पाएंगे। जो हमने recyclerview fragment के अंदर बनाया है उसे हम पिक कैसे करेंगे, उठाएंगे कैसे टाइप कास्टिंग के लिए। तो ये जो रिटर्न कर रहा है उसे हमने एक व्यू में डाल दिया, अब इस व्यू से उसे हम फाइंड आउट कर लेंगे। So view dot find view by ID r dot ID dot, देखिए रेग व्यू आपको मिल गया है ना। यहाँ से आप इसे रिटर्न व्यू कर दो ताकि इसका जो काम जैसा था वैसा हो गया। बस मुझे मिल गया अपना recyclerview, क्योंकि ये डायरेक्ट रिटर्न कर रहा था, इसके पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं था, तो काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाता उस तरीके से फिर हमें फेच करने से। तो हमने क्या किया, एक व्यू बना लिया, व्यू बना के ये जो लेआउट है इसे खींच लिया। अब उस व्यू से हम अपने रेग व्यू को टान लिए, टाइप कास्टिंग कर लिए, तो भाई ये रन टाइम में रेग व्यू में मिल गया। अब जो भी काम करना है इसी में करना है, recyclerview में करना है। तो अब सबसे पहले इस recyclerview को आप कर दो set layout manager, new linear layout manager, और यहाँ पे अपने कर देते हैं गेट कॉन्टेक्स्ट। ध्यान रहे दिस नहीं इस्तेमाल करेंगे इस बार।
इतना काम हो गया। तो देखिए वापस से पेंट में आते हैं और मैं दिखाता हूँ कि ये वाला काम तो हो गया, recyclerview बन गया। अब नेक्स्ट क्या करना है, recyclerview के अंदर डेटा को काम मैनेज करना स्टार्ट करना है। तो देखिए सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, आपको सबसे पहले क्या लगेगा, आपका जो इन्फॉर्मेशन स्टोर करना है उसके रिस्पेक्टिवली आपको मॉडल क्लास बनाना पड़ेगा, तभी तो हम ऑब्जेक्ट्स बनाएंगे और उसके अंदर इन्फॉर्मेशन को पुटअप करेंगे। तो सबसे पहला काम मॉडल क्लास बनाना। देखिए अगर स्टेप को आप फॉलो करते चले जाएंगे ना तो बहुत आसान है, बहुत ही आसान, बस स्टेप फॉलो करना है आपको, कोई भी चीज़ मेमोराइज रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो अब नेक्स्ट काम अपना क्या है, यहाँ पे आते हैं, राइट क्लिक में न्यू पे जाते हैं, java क्लास, यहाँ हम ले लेते हैं डेटा मॉडल। ठीक है, डेटा मॉडल का हम एक क्लास ले लेते हैं। अब इसके अंदर इंफॉर्मेशन क्या चाहिए, इमेजेस स्टोर करना है, तो इंट इमेज, क्यों, because int इसलिए हमने लिया क्योंकि हमने तो ड्रॉएबल के अंदर इमेजेस रखा है और उसकी एक आईडी होती है जो इंटीजर फॉर्म में होती है। उसके बाद स्ट्रिंग, यहाँ हम ले लेते हैं हेडर और DESC। अब नेक्स्ट क्या करना है आपको, नेक्स्ट करना है इसके कंस्ट्रक्टर्स बनाने हैं। तो आप चले जाइए जनरेट में, कंस्ट्रक्टर पे क्लिक कीजिए, तीनों वेरिएबल को ओके। फिर वापस से राइट क्लिक कीजिए, जनरेट में जाइए, गेटर सेटर पे क्लिक कीजिए, तीनों को सेलेक्ट कीजिए, ओके, सेव कर दीजिए। डेटा मॉडल का काम खत्म। देखिए इसका वाला काम खत्म, ये वाला का काम खत्म। अब नेक्स्ट क्या काम है, इसके ऑब्जेक्ट्स बनाने और उसके अंदर इंफॉर्मेशन डाल देने। तो उससे भी पहले अब वापस हम डेटा fragment, डेटा मॉडल का काम आपका खत्म हो गया, इसे बंद कर दीजिए। यहाँ जहाँ हमने recyclerview बनाया था, यहाँ हम एक अब एरे लिस्ट बना लेते हैं। एरे लिस्ट, देखिए टाइप अब आपको बताना पड़ेगा किसका टाइप का भाई, तो हमें बनाना है अपना डेटा मॉडल टाइप का, और इसका नाम हम रख देते हैं डेटा होल्डर। हो गई बात खत्म। अब जहाँ पे ये ऑब्जेक्ट हमने बनाया है, लगे हाथ आप इस डेटा होल्डर को इनिशियलाइज करो, क्योंकि अगर लास्ट में भूल गए तो फिर ये एरर खाता रहेगा। न्यू एरे लिस्ट, इतना काम डन, एकदम neat and clean work. Next काम ऑब्जेक्ट्स बनाने, उसके अंदर इंफॉर्मेशन डालने। तो देखिए हम कैसे ऑब्जेक्ट बनाते हैं। हमने एक डेटा मॉडल का ऑब्जेक्ट बनाया, so data model OB1 equal to new data model. सबसे पहले अपने को क्या डालना है, देखिए आप इसके कंस्ट्रक्टर पे ध्यान दीजिए। डेटा मॉडल का सबसे पहले कंस्ट्रक्टर में जा रहा है इमेज, तब हेडर, तब DESC। तो अपने को ये कहाँ से मिलेगा image, so r.drawable.angular, ये हो गया इमेज। हेडर में देते हैं अपने एंगुलर, उसके DESC, इसमें देते हैं हम वेब एप्लीकेशन, और इसे हम फिनिश करते हैं। देखिए ये आपका कंस्ट्रक्टर इनिशिएट हो गया। अब ये जो हमने डेटा होल्डर बनाया था, इसे हम क्या करते हैं, डेटा होल्डर डॉट ऐड और OB1।
डन। अब इस तरह से आपको क्या करना है, 10 टाइम्स रिपीट करना है। So it will take my time. तो मैंने क्या रखा है भाई, इसका जो कुछ कंटेंट है पहले से लिख रखा है, I will copy it. Okay, so it saves my time a lot. देखिए फिर मैंने दूसरा ऑब्जेक्ट बनाया डेटा मॉडल OB2, उसके अंदर information data model OB3, data model 4 5 6 7 8 9, इस तरह से मैंने 10 इन्फॉर्मेशन फीड कर दिया और सारे के सारे को कहाँ रख दिया, डेटा होल्डर के अंदर भी रख दिया। तो इस तरह से मेरा ये डेटा होल्डर देखिए रेडी हो गया। Done, data holder object ready हो गया जिसके अंदर ढेर सारे ऑब्जेक्ट हैं, हर ऑब्जेक्ट कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन कंटेन कर रहा है। इतनी बात है। तो recyclerview बनाने के लिए बेसिकली आपको दो चीज़ें चाहिए, तो डेटा रिसोर्स और दूसरा सिंगल रो XML। इसका काम तो मैंने कर लिया। नेक्स्ट काम क्या करना है, आपको सिंगल रो XML बनाना है, ठीक है ना, सिंगल रो XML। तो फिर अब मतलब वो सिंगल रो का डिज़ाइन, तो लेआउट पे जाते हैं, राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे चलते हैं, लेआउट रिसोर्स फाइल, और यहाँ हम देते हैं single underscore row underscore design, single row design, okay पे क्लिक करते हैं। चलिए डिज़ाइन को भी अपने थोड़ा सा टाइम बचा लेते हैं। वो जो डिज़ाइन है मैंने उसे इसे पहले से कॉपी कर रखा है, इसे यहाँ पेस्ट कर देते हैं और अब डिज़ाइन में जाके दिखाते हैं। देखिए एक सिंगल रो डिज़ाइन, एक इमेज है, हेडर है, डिस्क्रिप्शन है। मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ बहुत हार्ड एंड फास्ट कोड नहीं किया गया है यहाँ पे, बहुत सिंपल सा कार्ड व्यू है। इसकी एलिवेशन दी गई है 4 dp और कॉर्नर रेडियस 5 dp। Elevation मतलब जो वो शेडो दिख रहा है ना आपको, वो नीचे से ऊपर उठा हुआ ऐसा, वो 4 dp दिया हुआ है और रेडियस 5 dp दिया हुआ है। उसके अंदर हमने एक रिलेटिव लेआउट लिया, रिलेटिव लेआउट के अंदर एक इमेज लिया, इमेज के राइट साइड में हमने हेडर को पुट किया है। देखिए लेआउट मार्जिन लेफ्ट 4 dp दिया है और कहाँ गया भाई, देखिए लेआउट राइट ऑफ, राइट में हमने इमेज के राइट में हमने इस टेक्स्ट व्यू को रखा है। उसके बाद दूसरा वाला जो टेक्स्ट है वो इमेज के राइट में और हेडर के बिलो में होगा। तो देखिए इमेज के राइट में, इमेज 1 के राइट ऑफ में और हेडर 1 T1 के बिलो में। ये बहुत अच्छी चीज़ है, ये बहुत मज़ेदार सीखने वाली चीज़ है आपके लिए। तो देखिए इस तरह से डिज़ाइन हो गया, तो ये कॉन्स्टेंट का झमेला नहीं रहा इसके लिए। तो ये आपका डिज़ाइन हो गया। बेसिकली आपको यहाँ पे क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, इमेज का नाम IMG1, T1 और T2। तो ये भी मेरा रेडी हो गया सिंगल रो। अब देखिए वापस से पेंट में आते हैं, तो रिसाइकलर कस्टम अडेप्टर बनाने के लिए मेरे पास डेटा होल्डर रेडी हो गया, सिंगल रो रेडी हो गया। नेक्स्ट काम क्या है, ये कस्टम अडेप्टर बनाना, ठीक है। तो इसे भी बंद कर देते हैं फिलहाल, इसे भी बंद कर देते हैं और ये fragment. अब नेक्स्ट काम अपने को क्या है, फिर इस पर राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे जाते हैं, java क्लास, और हम बनाते हैं माई अडेप्टर क्लास। इसके अंदर देखिए मैंने आपको दिखाया है, इस अडेप्टर के अंदर सबसे पहले ये वाला क्लास होगा, इसे पहले आपको बनाना है। और ये किसका रेफरेंस लेगा, वो सिंगल रो XML के सारे व्यूज़ का रेफरेंस लेके अपने पास रखे रहेगा। तो वो क्लास कौन सा होता है, उसे बोलते हैं view holder. So my view holder वो एक्सटेंड करेगा किसे, recycler view dot view holder को एक्सटेंड करेगा। ये जैसे ही आप टाइप करोगे तो ये रेड कलर का लाइन आ जाएगा, इस पर क्लिक करते ही ये बोलेगा कंस्ट्रक्टर बनाने, कंस्ट्रक्टर बना दीजिए।
अब यहाँ पे हम रेफरेंस लेते हैं। सबसे पहले क्या था भाई, इमेज व्यू, सो IMG, उसके बाद टेक्स्ट व्यू, हेडर, हेडर और हेडर और DESC। चलिए, क्योंकि यही तीन तो यहाँ पे हमने बनाए थे ना, इसके अंदर इमेज, हेडर, DESC। देखिए यहाँ पे ये जो आपने बनाया ना अभी सिंगल रो डिज़ाइन, इसके अंदर क्या क्या है, इमेज है, टेक्स्ट व्यू, हेडर है, फिर डिस्क्रिप्शन के लिए दो टेक्स्ट व्यू है, हेडर डिस्क्रिप्शन के लिए, उसके लिए मैंने यहाँ ले लिया। अब कंस्ट्रक्टर के अंदर जाके सिर्फ आपको क्या करना है, उसके रेफरेंस मेंटेन करना है। So IMG equal to item view dot find view by ID r dot id dot img1। यही इसी के लिए मैंने आपको बोला था कि बस उसका नाम आपको याद रखना है, ID आपको थोड़ा ध्यान रखना है। सो IMG1 और बाकी के लिए क्या था, T1 था और हेडर के लिए, T2 था डिस्क्रिप्शन के लिए। और यहाँ आपको बस चेंज कर देना, ये हेडर कर देना और ये DESC कर देना है, काम खत्म। इस वाले का क्लास का काम खत्म, और कुछ भी नहीं करना, रेफरेंस इसने ले लिया। नेक्स्ट काम यहाँ आते हैं, यहाँ लिखते हैं हम एक्सटेंड्स। किसको एक्सटेंड करेगा भाई, recyclerview dot adapter. इसके अंदर पास करेंगे, किसको पास करेंगे, my adapter dot my view holder. देखिए ये बात भी मैंने आपको यहाँ बता रखी थी, इसी को हम पास करेंगे यहाँ पे। तो क्या लिखेंगे, extend recyclerview dot adapter my adapter. ये व्यू होल्डर को डायरेक्ट नहीं एक्सेस करेंगे, माई एडाप्टर के थ्रू एक्सेस करेंगे। जैसे आप ये लाइन लिखिएगा ना, ये रेड कलर का आ जाएगा, इस पर जाके इंप्लीमेंट मेथड्स और तीनों मेथड्स को इंप्लीमेंट कर दीजिएगा। देखिए ऑन क्रिएट, ऑन व्यू, जैसा मैंने बताया था, ऑन क्रिएट, ऑन बाइंड और गेट आइटम काउंट। अब भी ये वाला जो डेटा है ये तो आपको भेजना पड़ेगा ना इस कस्टम एडाप्टर में। तो जब आप यहाँ से भेजिएगा तो इस कस्टम एडाप्टर के अंदर तो आपको रिसीव भी करना होगा ना। तो देखिए इस कस्टम एडाप्टर के अंदर मैं एकदम टॉप पे जाऊंगा और यहाँ भी एक एरे लिस्ट बनाऊंगा। किस टाइप का भाई, वही डेटा मॉडल टाइप का ही बनाऊंगा, और जो इसका ऑब्जेक्ट का नाम होगा वो हो डेटा होल्डर। ठीक है, मीन्स वहाँ से जो डेटा होल्डर भेजा जाएगा वो इस डेटा होल्डर में रिसीव हो जाएगा। तो उसके लिए रिसीव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्टर बनाना पड़ेगा माई एडाप्टर का। Then right click करते हैं, जनरेट पे जाते हैं और यहाँ से हम कंस्ट्रक्टर पे जाते हैं। उसे अगर हम पहले से वेरिएबल बनाए रखेंगे तो ये ऑप्शन यहाँ अपने आप चला आएगा, तो बस आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ सेलेक्ट कर लो। तो ये हो गया। तो वहाँ से जो डेटा, यहाँ से जो डेटा भेजा जा रहा है इस क्लास के अंदर का जो डेटा होल्डर है which is array list type of data model, इसके अंदर रिसीव हो जाएगा। मीन्स अब मेरे को ना इस एडाप्टर में दोनों चीज़, डेटा होल्डर मिल गया, मीन्स डेटा रिसोर्स मिल गया, और इस ये जो my view holder यहाँ से वो हमें व्यूज़ मिल गए, सिंगल रो डिज़ाइन वाला, सिंगल रो XML का डिज़ाइन मिल रहा। तो अब ये ऑन क्रिएट क्या करेगा, रन टाइम व्यू बनाएगा, और ऑन बाइंड क्या करेगा, बस ये डेटा को पंच करेगा। अब देखिए तो ये on create run time view कैसे बनाता है, व्यू View equal to layout inflater dot from parent dot get context dot inflate, किसको इन्फ्लेट करेगा, r dot layout dot single row design को, पेरेंट फॉल्स हो गया। और यहाँ से ये ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देगा न्यू my view holder का, उसमें पास कर देना व्यू, कहानी खत्म। My on create के अंदर और कुछ भी नहीं करना। ऑन बाइंड का काम क्या है, डेटा को पंच कर देना। तो भाई ये ऑब्जेक्ट आपको दे रखा है, देखिए होल्डर, इसी ऑब्जेक्ट से आपको डेटा को पंच करना है। उठाना कहाँ से डेटा, ये डेटा होल्डर, ये रिसोर्स से उठाना है। तो अभी ये जो इमेज है इसको हम किसे पकड़ेंगे, इस होल्डर से, because this holder is the object of my view holder. तो देखिए होल्डर को जैसे ही सेलेक्ट करेंगे ऑटोमेटिक चला आएगा IMG, ये वाला IMG चला आया, dot set image resource ID। अब ये डेटा कहाँ से उठाना है, यहाँ से, ये डेटा होल्डर से। सो डेटा होल्डर, तो data holder is the collection of a lot of objects of data model. तो डेटा मॉडल के जितने ऑब्जेक्ट्स हैं सब इस डेटा होल्डर के अंदर पड़े हुए हैं। तो इसके अंदर से हम ऑब्जेक्ट को पकड़ेंगे, तो हम गेट करेंगे तो उसके बाद हमें क्या मिल जाएगा, ऑब्जेक्ट। तो वो ऑब्जेक्ट कौन सा होगा, तो ये पोजीशन से हमें मिल जाएगा, इस पोजीशन से। तो इस पोजीशन के अंदर डाल देंगे डॉट। अब यहाँ से हमें उस क्लास का गेटर सेटर एक्सेस करने मिल जाएगा। तो हमें क्या करना है, इमेज को पुट करना है इसके अंदर, तो गेट इमेज। तो देखिए ये क्या होगा, उसके अंदर इमेज जाके सेट हो जाएगा। फिर होल्डर डॉट अपने को हेडर चाहिए, हेडर डॉट सेट टेक्स्ट। फिर कैसे पकड़ेंगे, data holder, sorry data model हो गया, डेटा होल्डर डॉट गेट और इसके अंदर पोजीशन, फिर यहाँ पे गेट हेडर। इस पूरे को कॉपी करो आप, यहाँ डाल दो। यहाँ आते हैं, हेडर की जगह क्या हो जाएगा भाई, DESC, और यहाँ भी डेटा होल्डर, ठीक है, पोजीशन ये हो जाएगा DESC। हो गई बात खत्म। सबसे इंपॉर्टेंट ये गेट आइटम काउंट, सारा काम कर लिया, अगर इसे जीरो छोड़ दिया तो आपके recyclerview में कुछ भी नहीं दिखाएगा। इसलिए इसको याद से डेटा होल्डर का जो साइज है वो आपको यहाँ से रिटर्न करना है बस। तो देखिए बिल्कुल हूबहू वही काम हमने किया जो मैंने आपको इस डायग्राम में दिखाया है, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत कहाँ से हुई, fragment के बाद हमने सबसे पहले लिया अपना ये जो डेटा मॉडल क्लास है उसे लिया और उसके रिस्पेक्टिव एरे लिस्ट का ऑब्जेक्ट बनाया। एरे लिस्ट को इनिशियलाइज कर दिया यहाँ सबसे पहले, इसे भूलिए ना तो अदरवाइज एरर होता रहेगा वो। डेटा मॉडल के अंदर ऑब्जेक्ट्स बनाए, डेटा होल्डर के अंदर फीड कर दिया। फिर डेटा मॉडल का दूसरा ऑब्जेक्ट, उसके डेटा डाला, उसके डेटा होल्डर के अंदर फीड कर दिया। ऐसे करते करते इस पूरे 10 ऑब्जेक्ट्स हमने डाल दिए। अब वहाँ हमारा रिसाइकलर जो एडाप्टर है, माई एडाप्टर, वो रेडी है। तो आपका नेक्स्ट काम क्या है, recycler view dot set adapter. अब यहाँ आपको ऑब्जेक्ट डालना है माई एडाप्टर का, तो लगे हाथ यहीं ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, न्यू माई एडाप्टर, और इसके अंदर क्या भेज देते हैं, डेटा होल्डर।
आपका काम फिनिश, कुछ भी नहीं बचा। एडाप्टर को देखिए मैंने यहाँ दिखाया था ना, लास्ट फाइनली क्या करना है, recyclerview में सेट एडाप्टर में आपको इस एडाप्टर को दिखा देना है। तो इस तरह से हमने recyclerview को पूरा कवर किया। fragment भी देखा, fragment तो कुछ था ही नहीं, fragment में हमने किया क्या, बस ये एक्टिविटी मेन वाले में फ्रेम लेआउट लिया और इसकी आईडी को एक आईडी दे दी इसे, और ये आपका एक्टिविटी जो main_activity जो ऑन मेथड है, इसका क्लास है, उसके ऑन क्रिएट मेथड में गए, यहाँ पे जाके get support fragment manager begin transaction, और इस मेन कंटेनर को रिप्लेस कर दिया हमने डेटा fragment के ऑब्जेक्ट से और कमिट कर दिया। अब ये जैसे ही लोड होगा वैसे ही क्या होगा, ये रिप्लेस हो जाएगा हमारे मेन fragment से। अब मेन fragment के अंदर का कोडिंग हमने आपको दिखा दिया कैसे किया हम। इसके अंदर इसके इस XML चलिए तो देखिए हमने यहाँ recyclerview लिया है। अब इसका जो कोड है उसके अंदर जाके देखते हैं तो ऑन क्रिएट में हमने क्या किया, ऑन क्रिएट में सबसे पहले ना आपको इस यहाँ से ये जो रिटर्न कर रहा है उस व्यू में से आपको अपने रिसाइकलर को खींचता है। तो सबसे पहले तो उसके व्यू को रिसीव किया हमने, अपना एक व्यू बनाया, आप एक व्यू को ऑब्जेक्ट बनाया और इसको रिसीव किया। अब इस व्यू में से हम अपने recyclerview को फाइंड आउट कर लिए, तो view dot find view by ID, और यहाँ हमने उस एक व्यू को डाल दिया जो हमने XML में बनाया था, वो हमारे इस recyclerview से टाइप कास्ट हो गया। अब बस उसका काम ख़त्म। अब आगे का काम जैसे आप recyclerview का करते हो वो मैंने यहाँ पे किया है। कोई भी चेंजेस जैसा मैंने आपको डायग्राम में दिखाया वैसा हूबहू वही काम किया है। फिर मेन एडाप्टर का भी काम किया। तो चलिए अब इसे रन करके देखते हैं। देखिए ये हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है। दिख रहा है ये कितना स्मूथ तरीके से रन हुआ है, दिख रहा है ना, बिल्कुल उसी प्रोजेक्ट को रन किया है मैंने, देख लीजिए, और बहुत स्मूथ है। ठीक है, तो ये इस बार जो हमारा recyclerview हो चल रहा है वो एक fragment के अंदर चल रहा है और उस fragment को हमने रिप्लेस कर दिया है किससे, main_activity के अंदर एक फ्रेम लेआउट बनाया, उस फ्रेम लेआउट को रिप्लेस कर दिया हमने fragment से, और fragment के अंदर हमने बना दिया है एक recyclerview. और उस पूरे recyclerview का जो वर्क प्रोसेस स्ट्रक्चर है वो मैंने इस डायग्राम के हेल्प से आपको समझाया है। फिर इस डायग्राम के रिस्पेक्टिव हमने यहाँ पे कोड किया है। तो होप कि एक एक चीज़ समझाने में मैं आपको सक्सेसफुल रहा हूँ और आपको सारी चीज़ समझ आई होगी। अगर फिर भी नहीं समझ में आई है तो आप कमेंट में ज़रूर अपनी व्यूज़ को रखिए कि हाँ आपको क्या चीज़ें नहीं समझ में आई, क्या क्या बेटर लगा या किस में क्या चीज़ प्रॉब्लम दिखा आपको। ठीक है, तो होप कि वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो नए वीडियोज़ उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.